दोस्तों आज के इस वीडियो में सुपर टेट एग्जाम के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था टॉपिक से टॉप 50 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न देखेंगे जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, यह आपके सुपर टेट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, आप लोग सभी प्रश्नों का उत्तर भी बताने का प्रयास करिए। पहला प्रश्न आपके सामने है दोस्तों, भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है कि भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है या फिर संकलन कौन करता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप लोग जल्दी से बताइए। वित्त आयोग, भारतीय सांख्यिकी संस्थान, राष्ट्रीय विकास परिषद, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया है राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन दोस्तों ये भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन करता है, या आप कह सकते हैं भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करता है। ठीक है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, इसका शॉर्ट फॉर्म दोस्तों सी एस ओ है। ठीक है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए, सभी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है, भारत में कर्मचारियों हेतु महंगाई भत्ता तय करने का आधार क्या है? महंगाई भत्ता तय करने का आधार क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है राष्ट्रीय आय, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, रहन सहन का स्तर, मुद्रा स्फीति की दर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, जल्दी से आप लोग comment करके बताइए। देखिए दोस्तों, भारत में कर्मचारियों हेतु महंगाई भत्ता तय करने का आधार उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है। क्या है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है दोस्तों। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है, इसको ध्यान रखिएगा। इसका शॉर्ट फॉर्म दोस्तों सीपीआई होता है। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है? सीपीआई। सी का मतलब क्या होता है? कंज्यूमर, और पी का मतलब होता है प्राइस, और आई का मतलब होता है इंडेक्स, मतलब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष कौन प्रकाशित करता है? ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक, नीति आयोग, वित्त मंत्रालय, वाणिज्य मंत्रालय। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर बताइए। देखिए दोस्तों, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष वित्त मंत्रालय प्रकाशित करता है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। बात करेंगे दोस्तों आर्थिक सर्वेक्षण की। इंग्लिश में इसे इकोनॉमिक सर्वे भी कहा जाता है। इकोनॉमिक सर्वे दोस्तों ये वित्त मंत्रालय का एक दस्तावेज है। विगत 12 महीने में भारतीय अर्थव्यवस्था में घटनाक्रमों की यह समीक्षा करता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे।
भारत में छुपी बेरोजगारी मुख्य रूप से किस क्षेत्र में है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है कृषि क्षेत्र, ग्रामीण क्षेत्र, फैक्ट्री क्षेत्र या शहरी क्षेत्र। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर बताइए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप देखिए छुपी बेरोजगारी किसे कहते हैं। छिपी हुई बेरोजगारी दोस्तों, इससे आशय यह है कि जिसकी सीमांत उत्पादकता शून्य हो, या आप कह सकते हैं छिपी हुई बेरोजगारी से आशय यह है कि देखने में तो रोजगार परक लगते हैं लेकिन वास्तव में वे बेरोजगार होते हैं। भारत में जो बेरोजगारी की समस्या है दोस्तों वह बहुत ही ज़्यादा गंभीर है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, छिपी हुई बेरोजगारी जो है ये प्रायः कृषि क्षेत्र में दिखाई देती है। किस क्षेत्र में दिखाई देती है? कृषि क्षेत्र में दिखाई देती है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? मुद्रास्फीति, बेरोजगारी, आय वितरण या गरीबी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर बताइए। देखिए दोस्तों, लॉरेंज वक्र के माध्यम से आय वितरण को दर्शाया जाता है। किसे दर्शाया जाता है? आय वितरण को दर्शाया जाता है, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। देखिए दोस्तों, लॉरेंज वक्र की बात करें तो यह कुल आय व आय प्राप्तकर्ताओं के मध्य व्याप्त विषमता को दर्शाता है। मुद्रास्फीति की बात करते हैं तो मुद्रास्फीति बाजार की ऐसी स्थिति है जिसमें मुद्रा का मूल्य गिरता है तथा वस्तु की कीमत स्तर में वृद्धि होती है। तो यहाँ पर आपका आय वितरण सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत की कितनी प्रतिशत आबादी कृषि कार्यों में संलग्न है? ऑप्शन है पचासी प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, पचपन प्रतिशत या चालीस प्रतिशत। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप लोग जल्दी से comment करके बताइए। देखिए दोस्तों, भारत की जो अर्थव्यवस्था है वह कृषि प्रधान है, इसको ध्यान रखिएगा। इसके समस्त जनसंख्या का दोस्तों 59% भाग कृषि कार्य से जुड़ा हुआ है और भारत की जो कुल श्रम शक्ति है दोस्तों उसका लगभग 55% भाग दोस्तों कृषि कार्य में लगा हुआ है, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वे वस्तुएं जिनकी कीमत बढ़ने पर खपत बढ़ जाती हैं उसे क्या कहते हैं? अत्यावश्यक वस्तुएं, पूंजीगत वस्तुएं, विलासिता वस्तुएं या गिफिन वस्तुएं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, वे वस्तुएं जिनकी कीमत बढ़ने पर खपत बढ़ जाती है उसे गिफिन वस्तुएं कहते हैं, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मुद्रा क्या है? ऑप्शन है विकास और पुनर्वित्त एजेंसी, कृषि बीमा योजना, खोजा गया नया ग्रह या कोई नहीं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मुद्रा विकास और पुनर्वित्त एजेंसी है, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। इसके माध्यम से दोस्तों सूक्ष्म उद्यमों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री जनधन योजना क्या है?
ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से इसका आंसर बताइए। देश में वित्तीय समावेश को बढ़ावा देना, देश के गरीब लोगों को ऋण दिलाना, निर्वासित समूह को वित्तीय सहायता देना या पिछड़े क्षेत्रों की महिलाओं को प्रोत्साहित करना। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, देश में सभी परिवारों को बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री जन धन योजना शुरू की गई है। इसका मुख्य उद्देश्य है दोस्तों देश में वित्तीय समावेश को बढ़ावा देना। क्या है? देश में वित्तीय समावेश को बढ़ावा देना, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना घोषणा किसके नेतृत्व में की गई थी, आपको यह बताना है। ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी, मनमोहन सिंह। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 अप्रैल 2015 को, याद रखिएगा 8 अप्रैल 2015 को सूक्ष्म एवं लघु उद्यमियों को वित्तीय मदद उपलब्ध कराने के लिए मुद्रा बैंक या मुद्रा योजना की शुरुआत की थी। तो यहाँ पर आपका नरेंद्र मोदी सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में कौन सा कर राज्य सरकार द्वारा वसूला जाता है? ऑप्शन है शराब पर आबकारी शुल्क, पूंजीगत अभिलाभ कर, सीमा शुल्क या निगम कर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, राज्य सरकार द्वारा यहाँ पर आपका शराब पर आबकारी शुल्क वसूला जाता है। शराब पर आबकारी शुल्क वसूला जाता है राज्य सरकार द्वारा, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। पैतृक संपत्ति पर जो कर लगता है उसे क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उत्पाद कर, जायदाद कर, उपहार कर या बिक्री कर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, पैतृक संपत्ति पर जो कर लगता है उसे जायदाद कर कहते हैं। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। किसी व्यक्ति की मृत्यु पर दोस्तों उसके उत्तराधिकारों की मिली या मिलने वाली संपूर्ण संपत्ति के प्रधान मूल्य पर जायदाद कर लिया जाता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सा कर केवल राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है? संपत्ति कर, मनोरंजन कर, आय कर, उपहार कर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है मनोरंजन कर। मनोरंजन कर दोस्तों राज्य सरकार द्वारा लगाया जाने वाला कर होता है, इसको ध्यान रखिएगा। यह कर भारत देश के हर राज्यों में मनोरंजन जैसे कि दोस्तों सिनेमाघर, स्टेडियम, विशेष त्योहार, इन सभी पर लगाया जाता है, जो कि पूर्णतः राज्य सरकार की देखरेख में होता है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रत्यक्ष कर का मुख्य रूप से प्रभाव किस पर पड़ता है? ऑप्शन है खाद्य पदार्थों की कीमतों पर, उपभोक्ता वस्तुओं पर, पूंजीगत माल पर, आय पर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, प्रत्यक्ष कर का मुख्य रूप से प्रभाव आय पर पड़ता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कर केंद्र द्वारा लगाया जाता है और राज्यों के साथ नहीं बांटा जाता है?
ऑप्शन है बिक्री कर, उत्पाद शुल्क, निगम कर या आयकर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है निगम कर। निगम कर जो है दोस्तों ये केंद्र द्वारा लगाया जाता है और राज्यों के साथ नहीं बांटा जाता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा प्रत्यक्ष कर है? ऑप्शन है उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, सेवा कर या संपत्ति कर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है संपत्ति कर। संपत्ति कर दोस्तों एक प्रत्यक्ष कर है, इसको ध्यान रखिएगा। संपत्ति कर हो गया, व्यक्तिगत आयकर हो गया, उपहार कर हो गया, निगम कर हो गया, व्यय कर हो गया, ये सभी क्या है? प्रत्यक्ष कर हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, मूल्यवर्धित कर को किस पर लागू किया जाता है? मूल्य पर, आयतन पर, उत्पादन पर या निर्यात पर? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है जल्दी से बताइए। देखिए दोस्तों, मूल्यवर्धित कर जो होता है ये मूल्य पर लागू होता है। किस पर? मूल्य पर लागू होता है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? ऑप्शन है उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ उनहत्तर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक ये भारत का केंद्रीय बैंक है, इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसका राष्ट्रीयकरण दोस्तों उन्नीस सौ उनचास में किया गया था, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक भारतीय बैंक नहीं है? ऑप्शन है Axis bank, H D F C bank, I C I C I bank, H S B C bank. यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, H S B C bank ये एक विदेशी बैंक है, भारतीय बैंक नहीं है, इसलिए आपका डी ऑप्शन सही है। एक्सिस बैंक दोस्तों भारतीय बैंक है, इसका मुख्यालय मुंबई में है। H D F C bank यह भी भारतीय बैंक है, इसका मुख्यालय मुंबई में है। आई सी आई सी आई बैंक यह भी भारतीय बैंक है और इसका भी मुख्यालय मुंबई में है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है आपको यह बताना है। दिल्ली, कानपुर, मुंबई, नासिक। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। तो ध्यान रखिएगा, आरबीआई जिसे भारतीय रिजर्व बैंक कहा जाता है, इसकी स्थापना 1 अप्रैल सन 1935 को की गई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किसके द्वारा प्रायोजित होते हैं? राष्ट्रीयकृत वाणिज्यिक बैंक, भारतीय reserve bank, state bank of India, Bharat सरकार। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक ये राष्ट्रीयकृत वाणिज्यिक बैंक द्वारा प्रायोजित होते हैं, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है। तो देखिए दोस्तों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना विशेषकर दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को बैंकिंग सुविधाएं पहुंचाने के उद्देश्य से की गई है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक चिन्ह किसने डिजाइन किया था? Santosh Kumar, Y V Reddy, Uday Kumar, doctor Rangarajan. Important प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए दोस्तों, भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक चिन्ह का डिजाइन उदय कुमार ने किया था, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। उदय कुमार दोस्तों ये चेन्नई के निवासी हैं, ये आईआईटी गुवाहाटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। C D Deshmukh, Sachindra Rai, S Mukherjee, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले भारतीय governor sir C D Deshmukh थे। कौन थे? सर सी डी देशमुख थे, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से कौन सी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है? ऑप्शन है निजी संपत्ति का अधिकार, प्रतियोगिता होना, सेवा प्रयोजन, उपभोक्ताओं को चुनाव की स्वतंत्रता। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, जिस अर्थव्यवस्था में लाभ की भावना से कार्य किया जाए उसे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। तो यहाँ पर आपका निजी संपत्ति का अधिकार, प्रतियोगिता होना, उपभोक्ताओं को चुनाव की स्वतंत्रता, ये सभी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की विशेषता है, लेकिन सेवा प्रयोजन यह इसकी विशेषता नहीं है, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, व्यापार संतुलन किन दोनों के बीच का अंतर है? ऑप्शन है देश की आय और व्यय, देश का निर्यात और आयात, देश का कर राजस्व और खर्च, देश की पूंजी प्रवाह और बहिर्वाह। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, व्यापार संतुलन एक देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को परिभाषित करता है, या दोस्तों एक देश के आयात और निर्यात के बीच का अंतर होता है। एक देश के आयात और निर्यात के बीच का अंतर होता है, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। देश का निर्यात और आयात, इन दोनों के बीच का अंतर व्यापार संतुलन कहलाता है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, आंतरिक व्यापार किससे संबंधित है आपको ये बताना है। Trade sector, share market, credit market या घुड़दौड़। इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम के लिए, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, आंतरिक व्यापार जो होता है यह शेयर मार्केट से संबंधित होता है, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। देखिए दोस्तों, आंतरिक व्यापार को इनसाइडर ट्रेडिंग भी कहा जाता है, इसको भी ध्यान रखिएगा, आंतरिक व्यापार को इनसाइडर ट्रेडिंग भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, संकल्प परियोजना किस प्रयोजन से आरंभ की गई थी? ऑप्शन है निरक्षरता उन्मूलन के लिए, पोलियो उन्मूलन के लिए, एड्स समाप्त करने के लिए, बेरोजगारी समाप्त करने के लिए। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, संकल्प परियोजना एड्स समाप्त करने के लिए आरंभ की गई थी। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है?
आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों को एलपीजी गैस के वितरण से संबंधित है, या फिर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के सदस्यों को निःशुल्क बिजली के कनेक्शन देने से संबंधित है, या बच्चों को बृहद स्तर पर प्रतिरक्षण के अभियान से, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग जल्दी से बताइए। देखिए दोस्तों, उज्ज्वला योजना जो है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रारंभ किया गया था, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों, सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों को एलपीजी गैस के वितरण से संबंधित है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। किससे संबंधित है? सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों को एलपीजी गैस के वितरण से। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना का मुख्य उद्देश्य किस प्रकार के रोजगार के अवसर उत्पन्न करना है? आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, शहरी क्षेत्रों में स्वरोजगार और मजदूरी रोजगार दोनों, या केवल शहरी क्षेत्रों में स्वरोजगार, या केवल शहरी क्षेत्रों में मजदूरी रोजगार, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना का मुख्य उद्देश्य है शहरी क्षेत्रों में स्वरोजगार और मजदूरी रोजगार दोनों के अवसर उत्पन्न करना। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। किस भारतीय राज्य की जीडीपी सबसे अधिक है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर बताइए। गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य की जीडीपी दोस्तों सबसे अधिक है, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन है 1921, 1931, 1941, 1951। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इसका आंसर जल्दी से comment करके बताइए। तो देखिए दोस्तों, प्रथम पंचवर्षीय योजना 1951 में प्रारंभ हुई थी, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, भारत में लिंग अनुपात की गणना कैसे की जाती है? ऑप्शन है प्रति हजार स्त्रियों पर पुरुषों की संख्या, प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या, प्रतिशत स्त्रियों पर पुरुषों की संख्या, प्रति सौ पर स्त्रियों की संख्या। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, भारत में लिंग अनुपात की गणना प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या से की जाती है, इसलिए आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित राज्यों में से साक्षरता दर किस राज्य में सबसे अधिक है? उड़ीसा, पंजाब, महाराष्ट्र, मिजोरम। आप लोग जल्दी से comment करके बताइए। देखिए दोस्तों, भारत में सर्वाधिक साक्षरता दर केरल राज्य की है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा।
93% साक्षरता है केरल की। लेकिन विकल्प में यहाँ केरल नहीं है, तो यहाँ पर आपका क्या सही हो जाएगा? मिजोरम आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि मिजोरम की साक्षरता दर दोस्तों 91% है। चारों विकल्पों में सबसे अधिक यहाँ पर मिजोरम की साक्षरता दर है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। जनसंख्या घनत्व से आप क्या समझते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों का कुल जनसंख्या से अनुपात, प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या, या किसी शहर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या, या प्रति किलोमीटर रहने वाले व्यक्तियों की संख्या। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप लोग जल्दी से बताइए। देखिए दोस्तों, जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या से संबंधित है, या आप कह सकते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, माल्थुसियन सिद्धांत किससे संबंधित है? गरीबी से, रोजगार से, रोगों से या जनसंख्या से? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, माल्थुसियन सिद्धांत ये जनसंख्या से संबंधित है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको याद रखिएगा। माल्थुसियन सिद्धांत दोस्तों ये जनसंख्या से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। कौन सी संस्था को विश्व बैंक के सुलभ कर्ज विंडो के नाम से जाना जाता है? सुलभ कर्ज विंडो के नाम से जाना जाता है किसे, आपको यह बताना है। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, आईडीए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, भारतीय रिजर्व बैंक। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, सुलभ कर्ज विंडो के नाम से आईडीए को जाना जाता है। आईडीए का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, ठीक है। तो यह दोस्तों विश्व बैंक के अंतर्गत कार्य करने वाली एक संस्था है जो विश्व के गरीब और विकासशील देशों को उदार दर पर ऋण उपलब्ध कराती है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। तो विकास सूचकांक कौन तैयार करता है? ऑप्शन है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, विश्व व्यापार संगठन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व स्वास्थ्य संगठन। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, मानव विकास सूचकांक संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा तैयार किया जाता है, इसलिए आपका यहाँ पर ए ऑप्शन सही है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। और सबसे पहले दोस्तों याद रखिएगा, प्रथम मानव विकास सूचकांक कब जारी किया गया था पूछा जाए तो आपका जवाब होगा 1990 में प्रथम मानव विकास सूचकांक जारी किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। लाभ का नव प्रवर्तन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन है Marshall, Clark, Schumpeter, John Robinson. यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, लाभ का नव प्रवर्तन सिद्धांत जोसेफ शुम्पीटर ने दिया था। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है। जोसेफ शुम्पीटर दोस्तों ये ऑस्ट्रिया में जन्मे एक अमेरिकन अर्थशास्त्री और राजनीतिज्ञ थे। इन्होंने दोस्तों 1919 में ऑस्ट्रियन वित्त मंत्री के रूप में भी कार्य किया और इनका जो सिद्धांत है वह है लाभ का नव प्रवर्तन सिद्धांत। इसके अनुसार इन्होंने बताया कि जब कोई नया परिवर्तन या खोज किया जाएगा तो उससे होने वाला लाभ इसके इनाम के रूप में मिलेगा। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही है दोस्तों। अगला प्रश्न देखेंगे, अमर्त्य सेन ने किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीता था?
ऑप्शन है सूक्ष्म अर्थशास्त्र, कल्याण अर्थशास्त्र, आर्थिक विकास मॉडल, निवेश उत्पाद मॉडल। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, अमर्त्य सेन की बात हुई है तो इनके बारे में ध्यान रखिएगा, इनका जन्म 3 नवंबर 1933 को हुआ था, ठीक है। और इन्हें अर्थशास्त्र के लिए उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। कब दिया गया था? उन्नीस सौ अट्ठानवे में इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये दोस्तों लोक कल्याणकारी अर्थशास्त्र की अवधारणा का प्रतिपादन किए थे, इसलिए आपका यहाँ पर कल्याण अर्थशास्त्र बिल्कुल राइट हो जाएगा। कल्याण अर्थशास्त्र बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शारदा अधिनियम का संबंध किससे है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में 2018 में यह प्रश्न पूछा गया था सुपर टेट एग्जाम में। तो बाल विवाह से, विधवा विवाह से, पुनर्विवाह से या इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग जल्दी से बताइए। देखिए दोस्तों, शारदा अधिनियम बाल विवाह से संबंधित है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। इसे बाल विवाह प्रतिबंध नियम के नाम से भी जाना जाता है। यह अधिनियम दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस को भारत के ब्रिटिश भारत विधानमंडल में 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को पारित किया गया था, ठीक है। और इस अधिनियम के तहत दोस्तों लड़कियों की उम्र शादी के लिए 14 वर्ष निर्धारित की गई थी और लड़कों की उम्र 18 वर्ष, लड़कियों की 14, लड़कों की 18। किंतु दोस्तों 1978 में हिंदू अधिनियम और बाल विवाह अधिनियम में संशोधन करके लड़की की शादी की उम्र 18 वर्ष की गई और लड़के की शादी की उम्र 21 साल की गई, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है मुंबई, गुजरात, राजस्थान, लखनऊ। आप लोग comment करके बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से किसे प्लास्टिक मनी कहा जाता है? यह भी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। Credit card, PAN card, Aadhaar card, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड को क्या कहा जाता है? प्लास्टिक मनी कहा जाता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत में योजना निर्माण का कार्य किया जाता है। योजना निर्माण का कार्य किसके द्वारा किया जाता है आपको बताना है। निर्वाचन आयोग द्वारा या नीति आयोग द्वारा या योजना आयोग द्वारा या कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, योजना निर्माण का कार्य वर्तमान में नीति आयोग द्वारा किया जाता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ठीक है। योजना आयोग का नाम बदल करके अब नीति आयोग कर दिया गया है, या आप कह सकते हैं नीति आयोग जो है ये योजना आयोग का स्थान ले लिया है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय स्थित है। भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय कहाँ है? जयपुर, लखनऊ, कोलकाता, मुंबई। आप लोग जल्दी से comment करके बताइए। तो देखिए दोस्तों, भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय दोस्तों मुंबई में है। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई थी?
ऑप्शन है एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, दो अप्रैल उन्नीस सौ बावन, तीन अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन, चार अप्रैल उन्नीस सौ चौवन। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, प्रथम पंचवर्षीय योजना की बात की गई है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को प्रारंभ की गई। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रथम पंचवर्षीय योजना में किसे प्राथमिकता प्रदान की गई थी? ऑप्शन है कृषि, बेरोजगारी, व्यवसाय, इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, प्रथम पंचवर्षीय योजना में सबसे ज्यादा कृषि को प्राथमिकता दी गई थी, या कह सकते हैं कृषि पर जोर दिया गया था प्रथम पंचवर्षीय योजना में। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन कृषि बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब किया गया? ऑप्शन है एक जनवरी दो हज़ार सत्रह, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह, दो फरवरी दो हज़ार सत्रह, दो फरवरी दो हज़ार पंद्रह। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को किया गया। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, राष्ट्रीय पोषाहार कार्यक्रम तथा अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई। किस पंचवर्षीय योजना में शुरुआत की गई थी आपको यह बताना है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, प्रथम पंचवर्षीय योजना में, आठवीं पंचवर्षीय योजना में, सातवीं पंचवर्षीय योजना में। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग जल्दी से comment करके बताइए। देखिए दोस्तों, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, राष्ट्रीय पोषाहार कार्यक्रम और अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत आठवीं पंचवर्षीय योजना में की गई थी। किसमें की गई थी? आठवीं पंचवर्षीय योजना में की गई थी, इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया आप लोग बताइए। पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना या चौथी पंचवर्षीय योजना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए यहाँ पर इसको लिया गया है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों छठी पंचवर्षीय योजना। गरीबी हटाओ का नारा दोस्तों छठी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। ठीक है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट प्रश्न आपके सामने है, भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है आपको यह बताना है, जल्दी से आप लोग comment करके बताइए। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, साम्यवादी अर्थव्यवस्था, स्वतंत्र अर्थव्यवस्था या मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था। भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, इसलिए आपका यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।